नमस्कार मित्रों, आपने हाल में ही सुना होगा कि भ्रष्टाचार का विरोध करें, राष्ट्र के प्रति समर्पित रहे, ऐसा नारा जो कि अभी हाल में ही हमारे भारत सरकार द्वारा सतर्कता जागरूकता सप्ताह का स्लोगन है। तो इस पे क्या स्पीचेज हो सकती हैं या क्या मत आप अगर कहीं भाषण देना चाह रहे हैं तो आप इसमें क्या पॉइंट्स ऐड कर सकते हैं, वो कुछ बिंदुओं पे मैं चर्चा करने वाला हूँ। तो अगर आप ध्यान से इसे सुनेंगे तो शायद आपको इस बात पे और स्पष्टता आएगी कि इसमें आप क्या बोल सकते हैं और ऐसा क्यों किया जा रहा है। तो इसका प्रमुख कारण है कि संसार में और भारत में बढ़ते हुए करप्शन यानी कि भ्रष्टाचार के मामले। तो ये कुछ नई बात नहीं है, ऐसा दशकों और सदियों से होता आ रहा है, लेकिन यह एक राष्ट्र के डेवलपमेंट में बाधा है। ऐसा क्यों? क्योंकि इससे राष्ट्र की संपत्ति की हानि होती है और जो अवसर, जो संसाधन हम अपने तरक्की के लिए इस्तेमाल कर सकते थे, शायद उसका गलत उपयोग हो जाता है और हम पिछड़ जाते हैं। तो यह मोटो, ये स्लोगन हमारे लिए बहुत ही अनिवार्य है कि भ्रष्टाचार का विरोध और राष्ट्र के प्रति समर्पित। लेकिन इसमें कुछ महत्वपूर्ण बिंदुएँ जिसे हमें बहुत ध्यान से समझना होगा कि भ्रष्टाचार किन्हीं दफ्तरों में या कुछ चुनिंदा लोग ही नहीं करते। भ्रष्टाचार हमारे जीवन में हमारे जन्म से ही शुरू होती है, लेकिन ये मानव चेतना है और ये मानव चेतना की सौभाग्य या दुर्भाग्य आप कहें कि वह ऊपर भी उठ सकती है और नीचे भी जा सकती है। तो जब चेतना में मिश्रण होता है, यानी कि अगर हम अपने मूल आदर्शों से भटक कर पतित होते हैं तो वो मलिन और दूषित होता है, जिसे हम भ्रष्ट कहते हैं, और वहीं से भ्रष्टाचार उत्पन्न होता है। तो ये कहना कि कोई अमुक ओहदे का अफसर भ्रष्टाचार में संलिप्त पाया गया या फिर किसी खास दफ्तर में भ्रष्टाचार देखा जाता है, कहना अनुचित है, क्योंकि भ्रष्टाचार आपको घर घर से और हर समाज में देखने को मिलता है। तो हम इसे कैसे कम कर सकते हैं या ख़त्म कर सकते हैं? तो अगर हम इसका एक बार में कोई उपाय निकालने की कोशिश करें तो शायद यह असंभव होगा, क्योंकि भ्रष्टाचार एक दिन में पैदा नहीं होता, तो इसे एक दिन में ख़त्म भी नहीं कर सकते हैं। यह दशकों और शतकों की उत्पाद है, तो इसे धीरे धीरे ही बांटा जा सकता है। इसके लिए हमें अपने मनुष्य के मन की संरचना को समझने का प्रयास करना पड़ेगा कि आखिर एक मनुष्य का चेतना भ्रष्ट या दूषित या मलिन कब होता है। एक आम चीज़ जो कि आप भ्रष्ट लोगों और उनके जीवन में पाएंगे, अपूर्णता। ये जो अपूर्णता है, ये हमारे भ्रष्ट होने का मूल कारण है। अगर व्यक्ति पूर्ण हो जाए तो शायद उसे भ्रष्ट होने की ज़रूरत ना पड़े, क्योंकि भ्रष्टाचार में तो यही पाया जाता है कि कोई बहुत सारे संसाधनों का संचय करता है या फिर अपने बल का दुरुपयोग करता है, जो कि हम भ्रष्टाचार समझते हैं। तो अगर किसी मानव चेतन को ये बात समझ में आ जाए कि उसे कहाँ रुकना है, अगर किसी को ये समझ में आ जाए कि हमारी ज़रूरत कितनी है, हमारी आवश्यकता कितनी है, तो शायद भ्रष्टाचार के मामले कम देखने को मिलेंगे और ऐसे हम भ्रष्टाचार के ख़त्म की ओर भी बढ़ सकते हैं। तो हमें इस अपूर्णता को ढूंढना पड़ेगा। अगर जब तक हम इस अपूर्णता को तराशते नहीं हैं, तब तक भ्रष्टाचार को कम या ख़त्म करना बहुत बहुत मुश्किल होगा। सिर्फ उथली उथली छोटे छोटे कार्यक्रमों से हम इसे कम नहीं कर सकते हैं। तो हमें चाहिए कि हम अपने शिक्षा प्रणाली में मनुष्य के चेतन स्तर को बढ़ाने के लिए क्या-क्या कार्य किए जाएं, उन सभी को शामिल करें। क्योंकि भ्रष्टाचार ऐसा नहीं है कि कोई वयस्क होकर ही भ्रष्ट होता है, क्योंकि जो आज बच्चा है वही कल को जाकर किसी ऊंचे दफ्तर में या किसी ऊंचे ओहदे पर बैठेंगे। तो अगर हम बच्चे की ही शिक्षा प्रणाली ऐसे रखें कि उसमें भ्रष्टता, उसमें मलिनता कम से कम हो, तो आगे जाकर भ्रष्टाचार के मामले बहुत ही कम देखने को मिलेंगे। तो हमारा यह प्रथम दायित्व बनता है कि हमें जो अपूर्णता दिखाई दे रही है, हमें उसकी जांच करनी चाहिए, हमें आत्म अवलोकन करना चाहिए और उसके लिए हम विभिन्न दर्शन शास्त्रों का भी सहारा ले सकते हैं। वह आप थोड़ी शोध करेंगे तो शायद आपको मिल जाएगी। तो अगर आप अपूर्णता को अपने नहीं पहचान पाएंगे तो आपके भ्रष्ट होने की संभावना बहुत होगी। जब आप समझ जाएंगे कि आपकी आवश्यकता कितनी है और क्या वो आवश्यकता जायज़ भी है क्या। उदाहरण के तौर पे कोई व्यक्ति पांच रोटी खाता है, लेकिन उसे ऐसा लगता है कि वह अगर अस्सी साल जीवित रहेगा तो उस हिसाब से वह अगले अस्सी साल के लिए पांच रोटी की गणना करके धन जमा कर ले या फिर संसाधन को एक किसी जगह पे संग्रहित कर ले, तो ये भ्रष्टाचार है। क्योंकि उसमें बहुत चीज़ें जो कि शायद होंगी या नहीं होंगी, उसने पूर्व अनुमानित रूप से स्वीकार कर लिया और उसके अनुरूप अपना कृत्य किया। तो हमें ये बात की लकीर खींचनी पड़ेगी कि हमारी आवश्यकता क्या है और हमारा लोभ किधर हमें ले जा रहा है। तो कहीं ना कहीं जो दर्शन शास्त्र हैं वो हमें भ्रष्टाचार कम करने में या इससे मुक्ति दिलाने में सहायक हो सकते हैं।
इसके कुछ और पल, पहलुओं पे मैं भी, मैं आपका ध्यान उजागर करना चाहूँगा कि जो व्यक्ति भ्रष्ट होता है वह ज़रूरी नहीं कि किसी एक मामले में ही भ्रष्ट हो। उसका जीवन चरित्र ऐसा होता है कि उसके अधिकतर कार्य क्रियाकलापों में आपको मलिनता दिखाई देगी और उसका मूल कारण है चेतना का मलिन या पतित होना, या फिर आप ऐसे कहें कि हमारे मन का पतित होना। तो हमें अपने मन को साफ और स्वच्छ करना पड़ेगा। और कुछ लोग यह भी मानते हैं कि भ्रष्ट व्यक्ति, भ्रष्टाचार जो लोग करते हैं उनका जीवन बहुत सुखमय होता है क्योंकि उनके पास बहुत संसाधन होते हैं। लेकिन यह बात सही नहीं है। अगर आप उनके जीवन को बहुत करीब से देखें तो उनके जीवन में जितना डर है, जितना उनके जीवन में लोभ है, लालच है, वह शायद आम आदमी से कई ज़्यादा गुना है। और बहुत सारे अवसाद के कारण, बहुत सारे अवसाद के केसेस आपको उनमें ज़्यादा देखने को मिलेंगे वनस्पत आम आदमी की तुलना। तो भ्रष्टाचार से किसी का जीवन सुखमय दिखता है पर होता नहीं है। और कई बार यह भी तर्क आपको सुनने को मिलेगा कि कई लोग अगर भ्रष्ट भ्रष्टाचार करते हुए पकड़े भी जाते हैं तो उनका कहना होता है कि मैं अपने वंश के लिए संजो के रख रहा हूँ या फिर अपने आने वाले पीढ़ी के लिए। तो यह भी तर्कसंगत और तर्कसंगत नहीं है। एक हिंदी की कहावत शायद आपने सुनी होगी, पूत सपूत क्या धन संचे, पूत कपूत क्या धन संचे। इसका अर्थ है कि अगर आपकी संतान नालायक है तो आप उसके लिए कितना भी धन संजो कर रख दीजिए, वह उसका दुरुपयोग ही करेगा। और अगर आपकी संतान अच्छे हैं, लायक हैं, तो अगर आप उनके लिए धन संजो कर नहीं भी रखेंगे तब भी वह अपना निर्वाह गुजारा बहुत अच्छे से कर लेंगे। तो बहुत सारे धन की आवश्यकता नहीं होती, बहुत सारे संसाधनों की आवश्यकता नहीं होती। एक हद तक ही संसाधन और धन का उपयोग होता है। उसके बाद हर व्यक्ति को मंजिल खुद ही तराशना होता है। किसी के बाप या दादा उसके जीवन का रास्ता प्रशस्त नहीं कर सकते हैं। इस, इन बातों को भी हमें समझना पड़ेगा, वरना भ्रष्टाचार के मामले बढ़ते ही रहेंगे और हमारी मानव जाति का उत्थान के जगह पतन ही देखने को मिलेगा। उम्मीद करता हूँ कि मैंने जो दो तीन बिंदुएँ पे गौर किया वह इस सतर्कता जागरूकता सप्ताह तक ही सीमित न होकर आपके जीवन में भी उतरेगा और आप उन शास्त्रों, ग्रंथों और दर्शन की ओर ज़रूर अग्रसर होंगे जो कि हमें भ्रष्ट होने से बचा सकता है और हमें एक उच्च अपने आदर्श को प्राप्त करने में मदद करेगा। कुछ बिंदुएँ जो कि मैंने इतने बड़े लेक्चर में कहा, उनको मैं संक्षिप्त में कहता हूँ। एक जो कि अपूर्णता, दूसरा हमारे चेतना का स्तर यानी हमारे मन की स्थिति, तीसरा हमारे संतान के प्रति या फिर हमारे परिजनों के प्रति या खुद के प्रति भविष्य को लेकर बहुत ज़्यादा चिंता। उम्मीद करता हूँ कि आप इन पे मनन करेंगे और कुछ सकारात्मक दृष्टिकोण का बदलाव आप के भीतर होगा। इन्हीं बिंदुओं को आप साझा कर सकते हैं अगर आप कहीं स्पीच या फिर इलोक्वेंट देना चाहते हैं, जो कि इंग्लिश में say no to corruption commit to nation है, इस शीर्षक में के अंतर्गत। धन्यवाद।